नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और सलाम। दोस्तों, आज मैं बात करूंगा corner plots के बारे में। क्या कॉर्नर के प्लॉट्स अच्छे होते हैं, auspicious होते हैं और ये सबसे ज्यादा महंगे बिकते हैं, पर क्या ये आपकी जिंदगी को सुखद बनाते हैं, अच्छा बनाते हैं, या आपकी जिंदगी को गलत दिशा पर लेकर जाते हैं और नुकसान देते हैं? क्या सिर्फ सोलह दिशाओं पर काम करके आप इन कॉर्नर्स के प्लॉट को सही कर सकते हो और अच्छा बना सकते हो, या बुरे से सही की तरफ लेकर जा सकते हो? इन सभी छोटी छोटी बारीक सी बातों का मैं जिक्र करूंगा आज की इस वीडियो में। मैं इस बात को तब मान रहा हूं जब आपका घर ऑलरेडी वास्तु auspicious बना हुआ है, आपकी ऑफिस ऑलरेडी वास्तु auspicious बना हुआ है। अगर आपका घर या ऑफिस वास्तु auspicious नहीं बना हुआ या सोलह दिशाओं के हिसाब से नहीं बना हुआ तो तो प्रॉब्लम स्वाभाविक है, किसी भी जगह पर आएंगी। पर मैं ये तब मान रहा हूं आपका घर हंड्रेड परसेंट वास्तु auspicious बना हुआ है और उसके बाद भी आपको समस्याएं क्यों आई। कॉर्नर का जो प्लॉट है आपका, वो शुरुआत के दो से तीन साल के लिए बहुत ही अच्छे रिजल्ट देता है अगर वो वास्तु auspicious है। आपको एक नई ऊंची उड़ान की तरफ लेके जाएगा, आप बहुत सक्सेसफुल फील करेंगे। लेकिन सात से आठ साल होने के बाद वो आपको बहुत नर्क की तरफ धकेल देगा। अनजाने में आप फेल हो जाओगे, चलता चलता व्यापार बंद हो जाएगा, फिर आप कुछ भी कर लोगे वो व्यापार नहीं चल पाएगा। कॉर्नर का प्लॉट लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा नहीं होता। अगर आपको फिर भी किसी मजबूरी में वो प्लॉट लेना पड़ रहा है, मकान बनाना पड़ रहा है, तो आपको सोलह दिशाओं से ऊपर उठ के लैंड एनर्जीज पर, आसपास के एनवायरनमेंट पर और छोटी छोटी बारीक चीजों पर ध्यान देना जरूरी है। पहले से लैंड एनर्जीज को सही करना पड़ेगा, देवतास पर काम करना पड़ेगा, तब जाकर वो लैंड सही होगी। और अगर किसी का ऑलरेडी हो चुका है तो क्या हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ में उस कॉर्नर के प्लॉट को आप रिजल्ट दे सकते हो? नहीं दे सकते, क्योंकि कॉर्नर का प्लॉट आपको बहुत बारीकी से और काम करके उसके कॉर्नर को किसी तरीके से खत्म करके नहीं कर सकते। अगर खत्म तो आप उसमें लैंड एनर्जीज का सहारा लेकर कोशिश कर सकते हो कि इसके कॉर्नर के इफेक्ट उनकी जिंदगी से चले जाएं। इसी तरीके से वास्तु सिर्फ आपके घर पर सीमित नहीं है, आपके मोहल्ले, आपके शहर और आपके देश का प्रभाव भी आपके ऊपर पड़ता ही पड़ता है। इन सभी बातों को ध्यान से ऑब्जर्व कीजिए, क्योंकि वास्तु देखने की विद्या है। देखिए, सीखिए, खुद ऑब्जर्व कीजिए और फिर विश्वास कीजिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।